शिव समा रहे मुझमें और मैं शून्य हो रहा हूँ। जय बोले दोस्तों, भोलेनाथ सबके साथ। तो गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों।
तो दोस्तों, आज दिनांक तेईस जून 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर देख लेंगे। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं गुरु भाई के शानदार ज़बरदस्त जिंदाबाद लाजवाब तेईस जून 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में 21 जून को वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे के रूप में मनाया गया। तो हाइड्रोग्राफी के महत्व को प्रचारित करने के उद्देश्य से हर साल 21 जून को वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे के रूप में मनाते हैं और इंटरनेशनल हाइड्रोग्राफिक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा हर साल 21 जून को वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे के रूप में मनाते हैं, जिसकी 2022 की थीम क्या थी दोस्तों? Hydrography contributing to the United Nation Ocean Decade. तो दोस्तों, हाल ही में 21 जून को वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे के रूप में मनाया और 21 जून को ही अपने आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में भी मनाया गया। तो दोस्तों, हाल ही में 21 जून को वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में गिफ्ट सिटी में न्यू डेवलपमेंट बैंक के इंडिया रीजनल ऑफिस के डायरेक्टर जनरल के रूप में डीजे पांडियान जी को नियुक्त किया गया। तो दोस्तों, हाल ही में मैंने आपको बताया था कि न्यू डेवलपमेंट बैंक यह पहली मल्टीलैटरल एजेंसी बन गई थी गिफ्ट सिटी गुजरात में अपना ऑफिस खोलने वाली, और अभी उन्होंने ही गिफ्ट सिटी में न्यू डेवलपमेंट बैंक के इंडिया रीजनल ऑफिस के डायरेक्टर जनरल के रूप में डीजे पांडियान जी को नियुक्त किया गया। और दोस्तों, न्यू डेवलपमेंट बैंक को ब्रिक्स डेवलपमेंट बैंक के रूप में भी जाना जाता है। और दोस्तों, हाल ही में एनडीबी यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक में चार नए देश शामिल हुए थे, यूनाइटेड अरब अमीरात, बांग्लादेश, उरुग्वे और इजिप्ट। इजिप्ट यह सबसे नवीनतम देश है जो कि एनडीबी में शामिल होने वाला है। और दोस्तों, अभी गिफ्ट सिटी से याद आया कि अभी M U F G bank Japan ने भी गिफ्ट सिटी में अपना ऑफिस खोलने की घोषणा की थी। तो दोस्तों, हाल ही में गिफ्ट सिटी में न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसका हेडक्वार्टर शंघाई में है, जिसकी स्थापना 2014 में हुई थी, उसके इंडिया रीजनल ऑफिस के डायरेक्टर जनरल के रूप में डीजे पांडियान जी को नियुक्त किया गया। और दोस्तों, हाल ही में मनरेगा लोकपाल के रूप में एन जे ओझा जी को नियुक्त किया गया। नीति आयोग के उपाध्यक्ष के रूप में डॉक्टर सुमन के बेरी जी को नियुक्त किया गया। हाल ही में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर एस राजू जी को नियुक्त किया गया है दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में गिफ्ट सिटी में एनडीबी के इंडिया रीजनल ऑफिस के डायरेक्टर जनरल के रूप में डीजे पांडियान जी को नियुक्त किया गया है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में federation of international cricketers association की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में लीसा स्थालेकर जी को नियुक्त किया गया। तो दोस्तों, हाल ही में एफ आई सी ए की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में लीसा स्थालेकर जी को नियुक्त किया गया। तो Australian former woman cricketer Lisa Sthalekar ji को एफ आई सी ए की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। और दोस्तों, हाल ही में अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट में जज बनने वाली पहली ब्राउन महिला अश्वेत महिला केतनजी ब्राउन जैक्सन जी बन गई। और दोस्तों, हाल ही में अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला माया एंजेलो जी बन गई। और दोस्तों, कैथरीन ओलिवियर अभी यूनिसेफ की अध्यक्ष बनी थी दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में एफ आई सी ए यानी कि federation of international cricketers association की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में Australian women cricketer Lisa Sthalekar ji को नियुक्त किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में यूनाइटेड नेशन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि के रूप में रुचिरा कंबोज जी को नियुक्त किया गया। तो सीनियर डिप्लोमेट रुचिरा कंबोज जी को यूनाइटेड नेशन में भारत की परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ इंडिया के रूप में नियुक्त किया गया। और दोस्तों रुचिरा कंबोज जी करंटली भूटान में भारतीय राजदूत भी है। तो दोस्तों हाल ही में न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि के रूप में रुचिरा कंबोज जी को नियुक्त किया गया है। दोस्तों वह टी एस तिरुमूर्ति जी का स्थान लेंगी। तो दोस्तों हाल ही में यूनाइटेड नेशन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि यानी कि परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ इंडिया के रूप में सीनियर डिप्लोमेट करंटली भूटान में भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त होने वाली रुचिरा कंबोज जी को नियुक्त किया गया। और दोस्तों हाल ही में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की पहली महिला एमडीसीओ के रूप में ए मनी मेखलाई जी को नियुक्त किया गया। आर्मी की एविएशन विंग में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला अभिलाषा बराक जी बन गई। और दोस्तों हाल ही में under secretary general of United Nation के रूप में रबाब फातिमा जी को नियुक्त किया गया। और दोस्तों जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की पहली महिला वाइस चांसलर के रूप में शांति श्री धुलीपुड़ी पंडित जी को नियुक्त किया गया। तो बात अभी यूनाइटेड नेशन की है, जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, जिसके सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुटेरस जी। तो दोस्तों हाल ही में यूनाइटेड नेशन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि के रूप में रुचिरा कंबोज जी को नियुक्त किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में भारत देश की पहली भारत देश की महिला कुश्ती टीम ने अंडर 17 एशियन चैंपियनशिप को जीत लिया। तो किर्गिस्तान के बिश्केक में आयोजित महिला कुश्ती टीम ने अंडर 17 एशियन चैंपियनशिप को जीत लिया। तो भारत ने इस कंपटीशन में आठ गोल्ड, एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज के साथ मेडल टैली में टॉप पे है। दोस्तों भारत दूसरे स्थान पे जापान और तीसरे स्थान पे मंगोलिया है। तो दोस्तों हाल ही में भारत देश की महिला कुश्ती टीम ने अंडर 17 एशियन चैंपियनशिप को जीत लिया, जो कि किर्गिस्तान के बिश्केक में आयोजित था दोस्तों। और दोस्तों अभी इंडियन रेलवे नई दिल्ली किशनगंज में भारत की सबसे बड़ी कुश्ती अकादमी स्थापित करेगा। हाल ही में टोक्यो ओलंपिक 2020 में रेसलिंग में दो मेडल जीते थे। रवि दहिया जी ने सिल्वर जीता था, बजरंग पुनिया जी ने ब्रॉन्ज जीता था। और दोस्तों ओलंपिक में मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला कर्णम मल्लेश्वरी जी बनी थी, जो कि सिडनी ओलंपिक्स 2000 में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। वह एक वेटलिफ्टर थी और हाल ही में कर्णम मल्लेश्वरी दिल्ली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की पहली महिला वाइस चांसलर भी बनी थी। तो दोस्तों हाल ही में भारत देश की महिला कुश्ती टीम ने, रेसलिंग टीम ने अंडर 17 एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप को जीत लिया। दोस्तों सेकंड पे जापान है, तीसरे स्थान पे मंगोलिया है। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में अष्टांग योग नामक पुस्तक को डॉक्टर सोनू फोगाट जी ने लिखा। तो दोस्तों हाल ही में हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर जी ने आठवें इंटरनेशनल योगा डे की उपलक्ष्य पर यह बुक को लॉन्च किया, जिसका नाम है अष्टांग योग, जिसको डॉक्टर सोनू फोगाट जी ने लिखा है। तो दोस्तों 21 जून 2022 को आठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के उपलक्ष्य पर अष्टांग योग नामक पुस्तक को लॉन्च किया गया। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, जिसको इस बुक ने लिखा है, उनका नाम है डॉक्टर सोनू फोगाट जी। और दोस्तों हाल ही में भारतीय संविधान द अनकही कहानी नामक पुस्तक को राम बहादुर जी ने लिखा था। Gautam Adani the man who changed India नामक पुस्तक को आर एन भास्कर जी ने लिखा था।
और दोस्तों, हाल ही में business of sports the winning formula for success नामक पुस्तक को विनीत कार्निक जी ने लिखा था। तो दोस्तों, हाल ही में अष्टांग योग नामक पुस्तक को डॉक्टर सोनू फोगाट जी ने लिखा था, लिखा है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में मंगोलिया देश में खुवसगुल लेक को लेक नेशनल पार्क को यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व के वर्ल्ड नेटवर्क में शामिल किया गया। तो दोस्तों, खुवसगुल लेक यह रशिया बॉर्डर के पास नॉर्थ मंगोलिया के खुवसगुल प्रांत में स्थित है। तो दोस्तों, इसी को अभी खुवसगुल लेक नेशनल पार्क को यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व के वर्ल्ड नेटवर्क में शामिल किया गया। और दोस्तों, खुवसगुल खुवसगुल लेक से 70 प्रतिशत मंगोलिया को ताज़ा पानी यहाँ से सप्लाई होता है। और दोस्तों, मंगोलिया से अब तक नौ साइट्स को यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व के वर्ल्ड नेटवर्क में शामिल किया गया। और अभी मंगोलिया से कुछ याद आया दोस्तों, तो दोस्तों अभी महिला शांति एवं सुरक्षा कॉन्फ्रेंस का आयोजन मंगोलिया में किया गया। मंगोलिया यह एक लैंडलॉक कंट्री है दोस्तों। तो मंगोलिया की राजधानी क्या है? उलानबातर। तो हाल ही में मंगोलिया देश के खुवसगुल लेक नेशनल पार्क को यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व के वर्ल्ड नेटवर्क में शामिल किया गया है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में one nation one ration card योजना को लागू करने वाला छत्तीसवां राज्य असम राज्य बन गया। तो दोस्तों, इसी के साथ one nation one ration card योजना सभी छत्तीस राज्यों और यूनियन टेरिटरीज में सफलतापूर्वक लागू की गई। इससे पूरे भारत में फूड सिक्योरिटी पोर्टेबल हो गई। तो दोस्तों, सबसे पहले one nation one ration card योजना को महाराष्ट्र, गुजरात, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना इन चार राज्यों में शुरू किया गया था, जिसका उद्देश्य था कि जिनके पास भी राशन कार्ड है वह लोग किसी भी राज्य से राशन कार्ड दिखाकर अपने हिस्से का अनाज ले सकते हैं। वो अपने भारत में किसी भी कोने में रहे, अगर आपको पास राशन कार्ड है तो आपको राशन मिलेगा दोस्तों अपने हिस्से का। तो दोस्तों, हाल ही में one nation one ration card योजना को लागू करने वाला छत्तीसवां राज्य असम बन गया है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में भारत और नेपाल के बीच में पहली टूरिस्ट ट्रेन भारत गौरव को शुरू किया गया। तो सफदरजंग यानी कि नई दिल्ली के सफदरजंग रेलवे स्टेशन से भारत और नेपाल के बीच में पहली टूरिस्ट ट्रेन भारत गौरव को शुरू किया गया। तो रामायण सर्किट से जुड़े स्थानों को जोड़ने वाली पहली टूरिस्ट ट्रेन भारत गौरव को शुरू किया गया। 21 जून 2022 को न्यू दिल्ली के सफदरजंग रेलवे स्टेशन से रवाना किया गया भारत गौरव इस टूरिस्ट ट्रेन को। हमारे रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णव और संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी जी ने भारत और नेपाल के बीच में पहली टूरिस्ट ट्रेन भारत गौरव को झंडा दिखाकर रवाना किया। और दोस्तों, भारत और नेपाल के बॉर्डर को पार करने वाली यह पहली टूरिस्ट ट्रेन भारत गौरव बन गई। और और नेपाल में इसका पहला स्टॉप कौन सा होगा? नेपाल का जनकपुर रेलवे स्टेशन पहला स्टॉप होगा दोस्तों भारत गौरव इस टूरिस्ट ट्रेन का। तो दोस्तों, हाल ही में भारत और नेपाल के बीच में टूरिस्ट ट्रेन भारत गौरव को शुरू किया गया, जो कि सफदरजंग रेलवे स्टेशन से रवाना किया गया इस भारत गौरव टूरिस्ट ट्रेन को। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में गुजरात राज्य में प्रधानमंत्री मोदी जी ने रेनोवेटेड श्री कालिका माता मंदिर जी का उद्घाटन किया। तो दोस्तों, हाल ही में गुजरात के पंचमहल जिले के पावागढ़ हिल में अभी पावागढ़ हिल में स्थित श्री कालिका माता मंदिर का उद्घाटन गुजरात राज्य के राज्य में प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया। तो दोस्तों, यह पुनर्निर्मित किया गया, रेनोवेट किया गया श्री कालिका माता मंदिर जी का। इसका उद्घाटन अभी गुजरात राज्य के प्रधान गुजरात राज्य में प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा किया गया। और हाल ही में मोदी जी ने पुणे महाराष्ट्र में जगत गुरु श्री संत तुकाराम महाराज के शिला मंदिर का उद्घाटन भी किया था। तो दोस्तों, हाल ही में गुजरात राज्य में प्रधानमंत्री मोदी जी ने रेनोवेटेड श्री कालिका माता मंदिर जी का उद्घाटन किया है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में नीरज चोपड़ा जी ने कुअर्टोन गेम्स 2022 में गोल्ड मेडल जीता। तो फिनलैंड में आयोजित कुअर्टेन गेम्स 2022 में नीरज चोपड़ा जी ने गोल्ड मेडल जीता और जेवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा जी ने कुअर्टेन गेम में अपना गोल्ड मेडल हासिल किया। तो दोस्तों 86.69 मीटर भाला फेंक कर नीरज चोपड़ा जी ने कुअर्टोन गेम्स जो कि फिनलैंड में आयोजित किए गए थे उसमें गोल्ड मेडल जीता। और हाल ही में फिनलैंड के पावो नुर्मी गेम्स 2022 में 89.3 मीटर भाला फेंक कर उन्होंने सिल्वर मेडल जीता था और उन्होंने अपना ही नेशनल रिकॉर्ड भी तोड़ा था। और दोस्तों, 7 अगस्त 2021 को टोक्यो ओलंपिक 2020 में 87.58 मीटर भाला फेंक कर गोल्ड मेडल जीता था दोस्तों नीरज चोपड़ा जी ने। और दोस्तों, हाल ही में पुणे के आर्मी स्टेडियम का नाम नीरज चोपड़ा जी के नाम पर रखा गया। हाल ही में पद्मश्री 2022 से भी सम्मानित किया गया नीरज चोपड़ा जी को। और हाल ही में टाटा ए आई ए और गुड डॉट के ब्रांड एम्बेसडर बने थे। और खेलों में विशेष प्रावीण्य प्राप्त करने के लिए परम विशिष्ट सेवा पदक से भी सम्मानित किया गया था दोस्तों हाल ही में नीरज चोपड़ा जी को। तो दोस्तों, हाल ही में नीरज चोपड़ा जी ने फिनलैंड में आयोजित क्वार्टेन गेम्स 2022 में गोल्ड मेडल जीता 86.69 मीटर भाला फेंक कर। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में 21 जून को वर्ल्ड म्यूजिक डे मनाया गया। तो विश्व संगीत दिवस के रूप में 21 जून को मनाया गया। तो संगीत के बारे में जानकारी एवं जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 21 जून को वर्ल्ड म्यूजिक डे के रूप में मनाया जाता है। 1982 में फ्रांस में पहली बार मनाया गया था वर्ल्ड म्यूजिक डे दोस्तों, विश्व संगीत दिवस, जिसकी 2022 की थीम क्या है? म्यूजिक ऑन द इंटरसेप्शन. तो दोस्तों, हाल ही में 21 जून को वर्ल्ड म्यूजिक डे के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों, 21 जून को अपन ने तीन दिवस मनाए, world music day, international yoga दिवस और वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे के रूप में अपन ने 21 जून को मनाया गया। तो दोस्तों, यह थे 23 जून 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। आज अपन क्या पढ़े उसकी एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में 21 जून को वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे के रूप में मनाया गया। हाल ही में गिफ्ट सिटी गुजरात में न्यू डेवलपमेंट बैंक के इंडिया रीजनल ऑफिस के डायरेक्टर जनरल के रूप में डीजे पांडियान जी को नियुक्त किया गया। हाल ही में federation of international cricketers association की पहली महिला अध्यक्ष Australian women cricketer Lisa Sthalekar ji को नियुक्त किया गया। हाल ही में यूनाइटेड नेशन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि के रूप में रुचिरा कंबोज जी को नियुक्त किया गया। हाल ही में भारत देश की महिला कुश्ती टीम ने अंडर 17 एशियन चैंपियनशिप के मेडल टैली में टॉप किया। दूसरे स्थान पर जापान, तीसरे स्थान पर मंगोलिया है। तो दोस्तों, हाल ही में अष्टांग योग नामक पुस्तक को डॉक्टर सोनू फोगाट जी ने लिखा। हाल ही में मंगोलिया देश के खुवसगुल लेक नेशनल पार्क को यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व के वर्ल्ड नेटवर्क में शामिल किया गया। हाल ही में one nation one ration card योजना को लागू करने वाला भारत का छत्तीसवां राज्य असम बन गया। हाल ही में भारत और नेपाल के बीच में पहली टूरिस्ट ट्रेन भारत गौरव को शुरू किया। हाल ही में गुजरात राज्य में प्रधानमंत्री मोदी जी ने रेनोवेटेड श्री कालिका माता मंदिर जी का उद्घाटन किया। हाल ही में नीरज चोपड़ा जी ने फिनलैंड में आयोजित क्वार्टेन गेम्स 2022 में गोल्ड मेडल जीता। हाल ही में 21 जून को वर्ल्ड म्यूजिक डे मनाया गया। तो दोस्तों यह थे तेईस जून 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। आशा करता हूँ आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए होंगे तो दोस्तों लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और दोस्तों ऐसे ही day to day current affair classes, उनकी रिवीजन क्लासेस और जनरल नॉलेज क्लासेस पाने के लिए गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और one liner current affairs PDF पाने के लिए हमारे TELEGRAM CHANNEL को भी फॉलो कीजिए दोस्तों। Link is in the description box below. This is Guru भाई साइनिंग ऑफ। जय शंकर महाराज दोस्तों, जय भोले।